STT securities transaction tax क्या है ये टैक्स, क्यों है ये टैक्स, कब लाया गया था, क्यों लाया गया था, और आज की तारीख में अगर आप अपना कॉन्ट्रैक्ट नोट उठाकर देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि पिछले कुछ सालों से जब से भी आप ट्रेडिंग कर रहे हैं आपने आज तक कितना Securities Transaction Tax STT सरकार के जेब में डाला है, क्योंकि पिछले साल इन्होंने करीब पच्चीस हज़ार करोड़ सिर्फ नौ महीने में ही कमा लिया था। अभी तीन महीने फाइनेंशियल ईयर के पूरे होने बाकी थे। इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से STT होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि इसके अलावा एक और टैक्स है जो ऑलरेडी आप देते हैं, और अगर ये टैक्स खत्म हो जाए तो रिटेल कम्युनिटी का इसमें कितना फायदा है, कितना मार्केट बड़ा हो सकता है, ये सब कुछ जानने की कोशिश करेंगे। Let's get started. तो दोस्तों STT के अराउंड हमने एक यूट्यूब पे पोल किया था जिसमें पूछा था कि कौन सा खर्चा है Stock Market Trading का जो आपको सबसे ज़्यादा दुख देता है। तीन ऑप्शन दिए गए थे, DP charges, STT and brokerage. Strange बात यह है कि सत्तर परसेंट लोगों ने ब्रोकरेज को चुना, करीब पच्चीस परसेंट लोगों ने ही STT को, और इसी पोल पे करीब दो सौ अस्सी लोगों ने कमेंट भी किया। अब STT की हिस्ट्री जानने से पहले ये समझ लेते हैं कि आज की तारीख में मार्केट के जो traders हैं उनकी पल्स क्या कहती है STT के बारे में। अब एक ऑप्शन विद्या करके हैंडल है, उन्होंने कहा कि ये जो लोग STT को इग्नोर कर रहे हैं ना, इनको पता नहीं है कि STT किस बला का नाम है। STT ब्रोकरेज के ऑलमोस्ट बराबर बन जाता है। ब्रोकर जो है वो अपनी प्रोफेशनल फीस ले रहा है सर्विसेज के लिए, और सरकार जो अलग से टैक्स लगा रही है वो उसी प्रोफेशनल फीस के ऑलमोस्ट बराबर है। देखिए कुछ हद तक बात सही है, क्योंकि कुछ ब्रोकर आपको मिल जाएंगे जो ब्रोकरेज बहुत कम लेते हैं, लेकिन STT अगर आप देखेंगे वो आपकी टर्नओवर के हिसाब से होता है, तो उस लॉजिक से ऑप्शन विद्या का पॉइंट बिल्कुल सही है। पावर प्रत्यूष कहते हैं कि सरकार तब भी STT चार्ज करती है अगर ट्रेडर ने मार्केट में लॉस खाया हो। लॉस मेकिंग ट्रेड पे आखिर ये ट्रांजैक्शन टैक्स क्यों लगाया जा रहा है? जब हम नहीं कमा रहे तो उस पर सरकार को पैसा क्यों दे, और वो भी हमारी टर्नओवर वैल्यू के हिसाब से। देखिए जो टैक्सेस होते हैं ना, जैसे कि एल टी सी जी या S T C G, long term capital gain, short term capital gain, अब ये किसी की इनकम के ऊपर होते हैं, प्रॉफिट के ऊपर होते हैं। इसमें तो पैसा कमाया नहीं है, तो उस मामले से प्रत्युष का लॉजिक सही है। बैंक निफ्टी ट्रेडर दो हज़ार सत्रह कहते हैं कि मेरा भी एक सवाल है कि सरकार सेबी एन एस ई मिलकर पहले से ही STT वगैरह चार्ज लगाते हैं, फिर वो इतना बड़ा income tax क्यों लेते हैं? कोई प्रॉफिटेबल बंदा सालाना अपनी मेहनत का तीस परसेंट टैक्स फ्री में दे, अगर वो लॉस में है तो STT के जरिए पैसा कमा के दे रहा है, अगर वो प्रॉफिट में है तो उसमें उसको एल टी सी जी के साथ income tax के रूप में उसको पैसा देना पड़ रहा है। देखिए ऐसे ही बहुत सारे कमेंट आपको स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहे होंगे। लोगों का बेसिकली मानना यह है कि टर्नओवर पे टैक्स देने का पॉइंट कहाँ पे है। जब मैं अपना income tax, जब मैं प्रॉफिट कमाता हूँ मार्केट से, तो income tax एल टी सी जी के रूप में दे रहा हूँ। अगर मैं शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करता हूँ तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे दे रहा हूँ, तो दो दो टैक्स क्यों? अब जिन लोगों को ये बात समझ नहीं आ रही है, थोड़ा हिस्ट्री में चलते हैं। तो बात है एक अक्टूबर दो हज़ार चार की। उस समय की जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी, जो सरकार थी, उन्होंने देखा कि बहुत सारे लोग जब Stock Market में पैसा कमाते हैं, उससे प्रॉफिट कमाने के बाद वो income tax देने में एल टी सी जे के रूप में कोई पैसा जमा नहीं करवाते, तो सरकार को कुछ मिल नहीं रहा है। तो सरकार ने क्या डिसाइड किया, सरकार ने कहा कि हम टी डी एस के फॉर्म में, मतलब Direct Tax बना देंगे। तो अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो जिस टर्नओवर का आपने ट्रेडिंग किया उसका एक प्रतिशत इक्विटी और फ्यूचर एंड ऑप्शंस में हम आपसे लेंगे, और ये पैसा तभी कट जाएगा जब आपने अपना ट्रेड प्लेस कर दिया। अब ये खर्चा आपको फ्यूचर ऑप्शंस के अलावा इक्विटी में अगर आप इंट्राडे करें या डिलीवरी करें उसमें देना पड़ता है। इंट्राडे में जीरो 0.025% सेलिंग साइड पे होता है। अगर दिन में आपने पांच ट्रेड मारे तो हर ट्रेड की टर्नओवर के हिसाब से जब आप बेचेंगे स्टॉक को, क्योंकि इंट्राडे है तो बेचना तो पड़ेगा ही, तो आपको 0.025% अपनी पूरी टर्नओवर का देना होगा। डिलीवरी में 0.1% सेलिंग साइड और बाइंग साइड बोथ। और अगर आप एक ऑप्शन बायर हो तो आपको अपनी ट्रेड के इंट्रिंसिक वैल्यू मतलब स्ट्राइक प्राइस और स्पॉट प्राइस का जो फर्क होता है, जितने लॉट आपने लिए इसको मल्टीप्लाई करोगे जो वैल्यू आएगी उसका 0.125% आपको ऑप्शंस में STT के रूप में देना पड़ेगा। अगर आप सेलर हो तो ये वैल्यू 0.0625% हो जाती है। ये वैल्यू पिछले साल 0.05% थी, जो कि करीब 25% तक बढ़ा दी गई थी। तो ये रूल 2004 में इस लॉजिक से लाया गया था और ये ये सब वैल्यू रखी गई थी। लेकिन अब ये समझने की जरूरत है कि समय बीता है, 20 साल हो चुके हैं उस बात को, बहुत सारी चीज़ें टेक्नोलॉजी के लेवल पे अभी स्टेबल हो चुकी हैं, लेकिन retail trader आज की तारीख में सोर्स पे STT के रूप में पैसा दे रहा है और उसके बाद जितना प्रॉफिट कमाता है साल के बाद उसको एलटीसीजी के रूप में भी दे रहा है। मतलब पहले इसको बचाने के लिए STT को लाया गया था, लेकिन आज की तारीख में ये तो आ गया, एलटीसीजी तो आ रहा है, लेकिन साथ में अब STT भी देना पड़ रहा है। मतलब एक ही ट्रेड के ऊपर अगर आपने प्रॉफिट बनाया तो आपको दो टैक्स देने हैं और अगर आपने लॉस खाया तो भी आपको STT तो देना ही है। अब ये हो गई ट्रेडर की बात, लेकिन अगर हम सरकार की तरफ देखें तो सरकार कितना पैसा कमाती है, पूरे साल में STT से कितना रेवेन्यू निकालती है। 2019 से शुरू करेंगे तो सरकार ने उम्मीद की थी कि हम करीब 11,000 करोड़ रुपए कमाएंगे, लेकिन एक्चुअली उन्होंने 11,528 करोड़ कमाए। 2020 में 12,800 की प्रोजेक्शन थी, 12,374 करोड़ कमाए। 2021 में 13,000 की थी, 16,927 करोड़ रुपए कमाए। 2022 में 12,500 करोड़ रुपए की एक्सपेक्टेशन थी और सरकार ने कमाए 23,191 करोड़ रुपए। अगले साल भूख बढ़ी, एक्सपेक्टेशन बढ़ा दी गई, 20,000 करोड़ रुपए का एक्सपेक्टेशन था और कमाया सरकार ने 24,960, मतलब ऑलमोस्ट 25,000 करोड़ रुपए। 2024 की प्रोजेक्शन सरकार ने रखी 27,625 करोड़ रुपए और जनवरी तक ही इस साल सरकार ने बताया है कि उन्होंने करीब 25,000 करोड़ रुपए कमा लिए थे। अब देखिए सरकार की तरफ से लॉजिक दिया जाता है कि ये टैक्स क्यों रखा गया है। देखिए एक तो सरकार का रेवेन्यू बनता है, दूसरा स्पेकुलेटिव ट्रेडिंग को रोकने थामने में काम आता है कि जब लोग देखेंगे कि STT बहुत ज़्यादा है तो कम लोग ट्रेडिंग करेंगे, स्पेकुलेशन कम करेंगे, इंट्राडे या ऑप्शंस में कम पैसा लगाएंगे। लेकिन ये सबको पता है कि लोग रुक नहीं रहे हैं, retail trader का साइज बड़ा ही है, एक्टिव डीमैट अकाउंट भी बड़े हैं over a period of time. So deterrent के रूप में, रोकने के रूप में तो ये काम नहीं कर पा रहा है, लेकिन सरकार के रेवेन्यू के रूप में बहुत ज़्यादा। लेकिन सरकार का रेवेन्यू ओवरऑल टैक्सेस से कितना आता है और STT से कितना रह जाता है, ये समझने की जरूरत है। देखिए Direct Tax में देखें तो सरकार ने उम्मीद लगाई है कि इस साल करीब 19.45 लाख करोड़ रुपए सरकार Direct Taxes से कमाएगी, मतलब ऑलमोस्ट करीब 20 लाख करोड़ रुपए। उसके कंपैरिजन में STT ने पच्चीस हजार करोड़ रुपए देना है, मतलब एक तरीके से ऊंट के मुंह में जीरा। सरकार को अगर ये टैक्स ना भी मिले तो सरकार कैन सर्वाइव। कहाँ पे बीस लाख करोड़ रुपए और कहाँ पे पच्चीस हजार। लेकिन अगर ये टैक्स Abolished कर दिया जाता है, किसी तरीके से कम कर दिया जाता है, तो इससे retail trader कम्युनिटी का कितना फायदा होगा, उनके खर्चे कितने कम हो जाएंगे, उनकी प्रॉफिटेबिलिटी की एक्सपेक्टेशन बढ़ जाएंगी। जो 89% एफ एंड ओ में लॉस खा रहे हैं, रिलेटिवली उनका परसेंट इंक्रीज हो सकता है, लेकिन इक्विटी इंट्राडे या डिलीवरी में भी जो लोग लॉस खाते हैं या प्रॉफिट कम होता है लेकिन STT के चक्कर में वो लॉस में चले जाते हैं, तो उन लोगों का भी फायदा होगा, वो भी मोटिवेटेड होंगे कि वो मार्केट में टिके रहें और पैसा लेके आएं, वॉल्यूम में लेके आएं। जब ज़्यादा पैसा लेके आएंगे तो लोग कमाएंगे, लोग कमाएंगे तो, तो एलटीसीजी के रूप में सरकार को कहीं ना कहीं इसमें भी डायरेक्टली ही सही सरकार को पैसा तो पहुंच ही जाएगा। तो सरकार को retail traders की ये गुहार सुननी चाहिए, क्योंकि उनको इससे ज़्यादा पैसा मिल नहीं रहा है प्रतिशत के फॉर्म में, इतना रेवेन्यू नहीं है। सरकार को और रेवेन्यू निकालने चाहिए। और वर्स्ट केस सिनेरियो में ये हो सकता है कि सरकार जब कोई ट्रेडर प्रॉफिट कमाए उसका STT रख सकती है। दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है कि अगर कोई एलटीसीजी भरता है तो उसको अपना STT वापस मिल जाना चाहिए। पर कोई ना कोई मेजर तो सरकार को लेके आना ही चाहिए, क्योंकि retail trader ऐसे कम्युनिटी के रूप में काम नहीं करते हैं, आइसोलेशन में काम करते हैं, इनकी कोई पार्टी नहीं होती है, इनका कोई ग्रुप नहीं होता है। लेकिन अगर सबसे पूछा जाए जो कि कुछ सालों से एटलीस्ट ट्रेडिंग करते हैं, खुद कमा रहे हैं, तो उनका डैमेज सबसे ज़्यादा STT ही करता है। जाते जाते कुछ कमेंट हम पढ़ेंगे ताकि आपको पता लगे कि एक्चुअल दिल में लोगों के क्या चल रहा है। अब देखिए, दारूवाल 4164 कहते हैं कि एटलीस्ट लॉस पे STT तो नहीं लेना चाहिए। शिवम जोशी कहते हैं कि उनको लगता है कि सरकार को उनका प्रॉफिट रख लेना चाहिए और जो STT कमाया उन्होंने वो उस ट्रेडर को वापस कर देना चाहिए। Surjeet Das, STT charge sir मार दे रहा है। वीरेंद्र राजपूत कहते हैं कि STT hurts the most, मेरे प्रॉफिट का 10% तक ले जाता है। ऐसे कमेंट्स चलते रहेंगे, एंडलेस कॉन्वर्जेशन है ये। But point of the matter is कि STT किसी ना किसी तरीके से कम होना चाहिए, Abolished कर देना चाहिए फॉर that matter. इससे retail trader में कम्युनिटी में एक कॉन्फिडेंस आता है, एक पॉजिटिविटी आती है, मार्केट में टिके रहने का एक रीज़न मिलता है। और स्पेशली बहुत सारे लोगों को तो पता ही नहीं होता कि उनका जो लॉस हुआ है वो शायद STT के कारण हुआ था। ये सब चीज़ें जब खत्म होंगी तो ट्रेडर कम्युनिटी बढ़ेगी ही। This is only going to help flourish the retail trader community, and I hope somebody someday watches this video और gets to understand the idea himself और हरसेल्फ कि STT charges क्यों एक तरीके से Stock Market में retail trader के लिए अभिशाप है और कुछ नहीं। अभी के लिए इतना ही इस वीडियो में दोस्तों, अगली वीडियो में जल्दी ही मिलेंगे। इसको देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।